Hello everyone, welcome back to our channel which is Neerakshi vlogs. कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सभी बहुत अच्छे होंगे और ये जो ठंड है, जो जाती हुई ठंड है, उसे एंजॉय कर रहे होंगे। जाती हुई ठंड है इसलिए मेरे बाल हैं खुले, मैं नहाई हूँ आज सर धो के और मैंने कोई कैप नहीं लगा रखी है, वरना मैं कॉन्टिन्यू जब से बीमार पड़ी हूँ ना फर्स्ट जनवरी से, आज कौन सी डेट हो गई, बीस तारीख हो गई, बीस दिन से कैप ही लगा रही हूँ। तो अब जाके थोड़ा अच्छा लगता है कि ठीक है, सुबह उठो साढ़े आठ देखो तो धूप निकली हुई होती है, वो जो फॉग फॉग वाला सीन था वो नहीं होता है। और आज का दिन है, आज है सैटरडे। आज कुछ स्पेशल नहीं है, लेकिन सैटरडे और Sunday हम दोनों के लिए बहुत ज़्यादा स्पेशल होता है। क्यों होता है तो ये दो दिन जो होते हैं ना वो कैसे बीत जाते हैं ये मुझे समझ नहीं आता। मैं बैठ जाती हूँ पहले थोड़ा सा, क्योंकि अभी सॉन्ग्स चल रहे थे और हम सब अपना, हम सब क्या, हम दोनों अपने अपने काम में लगे हुए थे। सुबह मैंने आज ऑर्गेनिक मूली के पराठे बनाए हैं। ऑर्गेनिक मूली झाजी लेके आए थे। एक बार मैंने इन्हें पराठे बना के खिलाए मूली के, इन्हें इतने अच्छे लगे, बहुत टेस्टी लगते हैं। मतलब <clears throat> मूली के पराठे बनाते हुए स्मेल बहुत आती है, तो इवन घिसते हुए भी। तो मैंने क्या किया था कि डॉली से ही कहा था कि डॉली वो हेल्प कर देती है मेरी वेजिटेबल कटिंग में भी, तो इसको ना घिस दो। तो वो घिस के गई तो इतनी गंदी स्मेल आ रही थी, मुझे लगा किचन में ऐसा क्या रखा हुआ है। इवन गोभी भी घिस के जाती है वो तो भी बहुत गंदी स्मेल आती है, लेकिन इनके पराठे खाने में बहुत मज़ा आता है। मैंने पिछले सैटरडे या Sunday आई गेस मैंने गोभी के पराठे ट्राई किए थे। हाँ नहीं, Sunday ट्राई किया था गोभी का पराठा, और सैटरडे जो लास्ट वीक था उसमें मैंने आलू के पराठे बिल्कुल मम्मी स्टाइल में बनाए थे। मतलब कि आलू, खूब सारा हरी मिर्च और खूब सारा उसमें धनिया और नमक, बस इसी की फीलिंग होती है। उसमें कोई गरम मसाला नहीं, कोई लाल मिर्च नहीं डलती, और वो जो अमेजिंग लगता है ना, वो जो धनिया का टेस्ट आता है गज़ब का। आपने तो वीडियोस देखी ही होंगी मम्मी की, तो बहुत टेस्टी बनाती हैं। और Sunday भी मैंने गोभी का पराठा बिल्कुल मम्मी जैसा बनाने का ट्राई किया, लेकिन वो व्लॉग आप सभी ने देखा, मुझसे पूड़ी पूड़ी बन रही थी, तो मैंने चकला हटाया, फिर नीचे बेलना स्टार्ट किया और उसके कॉर्नर कॉर्नर कट कर दिए, तब जाके थोड़ा खाने लायक बना, लेकिन झाजी को बहुत अच्छा लगा। तो आज झाजी ने कहा, होता क्या मंडे टू फ्राइडे हम ब्रेकफास्ट नॉर्मल सा करके चले जाते हैं, जैसे दूध कॉर्नफ्लेक्स खा लिया या फिर ब्रेड बटर खा लिया और दूध पी लिया, इस टाइप का। तो सैटरडे Sunday होता है कि पराठे खाने हैं घी में बने हुए और बटर लगा के अच्छे से। तो बटर तो नहीं लगाया, आज घी में ही पराठा बनाया मैंने और ऊपर से खूब सारा घी डाल दिया था। तो झाजी झाजी अभी बाहर बालकनी से कपड़े उतार रहे हैं। झाजी इधर देखिए, झाजी हेलो बोल दो।
हेलो।
हाँ तो झाजी बालकनी से कपड़े उतार रहे हैं और मैं पराठे बना चुकी हूँ तो हमने ब्रेकफास्ट कर लिया है। वो क्या हो जाता है, इतना जल्दी जल्दी हो जाता है ना कि ठीक है, हम उठते भी लेट हैं दस बजे। यस सैटरडे Sunday हमारा उठना भी थोड़ा लेट हो जाता है, क्योंकि मंडे टू फ्राइडे बहुत जल्दी उठना पड़ता है। तो मैं इन्हें पहले कह के सोती हूँ कि मुझे उठाना मत। दो डॉली आ जाती है, नींद में मैं रहती हूँ, मैं तो सोई रहती हूँ, ये जगे रहते हैं, वो काम करके चली जाती है, तब जाके पता चलता है कि अच्छा वो चली गई। जब वो कह के जाती है ना कि दीदी मैं जा रही हूँ, इस टाइप का सीन होता है। बाकी वो चली गई, उसके बाद चाय बनाया मैंने, पराठे बनाए, हमने चाय पिया। झाजी को और भी कुछ काम था बाहर से, झाजी वो भी करके आ गए। अब मैंने बनाया है कढ़ी। कढ़ी खाने का मेरा मन इतना ज़्यादा था ना, इतना ज़्यादा कढ़ी खाने का मन हो रहा था ठंड की वजह से। कढ़ी और चावल, चावल नहीं खा रही थी मैं अराउंड पंद्रह दिन से। पिछले कुछ दिनों से चावल खाना स्टार्ट किया है, पंद्रह दिन से चावल एकदम बैन। यस, तो मैं बोलते बोलते थक चुकी हूँ, साढ़े चार मिनट हो गए कंटिन्यू बोल ही रही हूँ। तो मैं आपको दिखाती हूँ, कढ़ी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनाई है मैंने। मैं ना कढ़ी एकदम प्लेन बनाती थी, लेकिन झाजी को अच्छी लगती है पकौड़े वाली कढ़ी। मैंने उनसे पूछा प्याज वाले पकौड़े खाओगे या फिर जो सिंपल बेसन वाले होते हैं, तो झाजी ने कहा है मैं खाऊंगा सिंपल बेसन वाले, वो मुझे अच्छे लगते हैं सॉफ्ट सॉफ्ट। तो मैंने बेसन में ही जीरा अजवाइन अच्छे से अच्छे से मसाले डाल के पकौड़े बनाए हैं छोटे छोटे, बहुत ही अच्छे फूल गए पकौड़े। मैं कढ़ी दिखाती हूँ पहले, ये देखिए ये बनी है कढ़ी, ये रख देती हूँ मैं। अ, अ, ये देखो, तो ये जो है ना, ये मैं कह सकती हूँ येलो येलो। अब देख के मुझे बस एक ही चीज़ याद आ रही है, सरस्वती पूजा, क्योंकि उस दिन येलो येलो कपड़े पहनते हैं, येलो येलो सारी चीज़ें भी खाते हैं, या फिर वाइट वाइट या येलो होता है, है ना। तो मुझे बड़ा अच्छा लग रहा है कि आज ही मैंने बना लिया, क्योंकि ट्वेंटी सिक्स ऐसे तो छुट्टी रहेगी, थर्सडे है, थर्सडे भी है, वाओ। तो उस दिन भी कुछ येलो येलो बनाएंगे। तो कढ़ी मेरी बन चुकी है, चावल चढ़ाने हैं। तो ये देखो मैंने चूरा भी धो के रखा है अभी अभी जस्ट, तो इसको ढक देती हूँ मैं। देगी मिर्च से तड़का लगेगा इसमें ऊपर से, तो बहुत टेस्टी बनेगी ये। चूरा फुला के इसलिए रखा है कि चूरा और आलू उबाल के मैं कटलेट्स बनाऊंगी, और नहीं तो चूरा और दही और सूजी के साथ वो नहीं होते अप्पम, वो बनाऊंगी आज प्लेन नमक डाल के, और उसको राई के साथ और प्याज के साथ फ्राई करूंगी, तो शाम में नाश्ता भी हो जाएगा वो। तो झाजी देखिए कितनी हेल्प करा देते हैं मेरी, इन्होंने सारे कपड़े उतार दिए। अब मैं इसे फोल्ड कर लेती हूँ, हैं झाजी?
फोल्ड कर लेती हूँ। झाजी अब जाएंगे नहाने, नहाने के बाद हम दोनों करेंगे लंच। तो पहले आप बताइए ब्रेकफास्ट कैसा था आज का?
अच्छा।
अच्छा था, टेस्टी था ना?
हम्म, टेस्टी।
यस, आपको अच्छे लगता है ना मूली के पराठे?
हाँ, पराठे वगैरह अच्छे लगते हैं ठंड के समय।
यस, झाजी को इवन स्पेशली इन्हें पराठे बहुत अच्छे लगते हैं, आलू के हों या गोभी के हों, मूली के हों, बहुत अच्छे लगते हैं। अभी झाजी थोड़ा जल्दी में है क्योंकि जल्दी से नहा ले वो, तो उसके बाद हम लंच साथ ही करेंगे। आज मेरा रेडी होने का मन बहुत ज़्यादा था, तो ये देखो मैंने बिंदी के नीचे एक ब्लैक डॉट भी लगाया है। पहले मैं सोची थी वो मराठी स्टाइल में रेडी हूँ, लेकिन मैंने वो थोड़ा रखा कि मैं सरस्वती पूजा वाले दिन ऐसे रेडी होंगी, येलो कलर की बिंदी लगा के और रेड कलर का ऐसे और ऐसे डॉट बनाऊंगी और चांद बनाऊंगी, इस टाइप का कुछ करूंगी अगर मन किया तो। आज बहुत मन था रेडी होने का सुंदर सा, क्योंकि सुबह सुबह ऑफिस जाते हुए ना बस जो मिलता है सामने वो लगा लो, जो मिलता है सामने वो पहन लो और कुछ नहीं किया जाता। यस, ये देखिए कान्हा जी की फ़ोटो हमने सामने लगा रखी है ताकि उठते ही वो हमें दिख जाए, तो दिन हमारा अच्छा अच्छा जाए, है ना चाची?
हम्म,
यस, तो कढ़ी तो बनी रही है। अब ना मैं क्या करती हूँ, अब फ़ोन रख देती हूँ, इसके बाद मैं आपसे मिलूँगी जब मैं खाना बना लूँगी ना, चावल बना लेती हूँ, उसके बाद आपको दिखाऊंगी फाइनली कढ़ी कैसी बनी और झाजी को कैसी लगी। तो यहाँ पे देखिए झाजी ये रहे और हम आए हैं लंच करने के बाद थोड़ा सा रेस्ट करके नीचे, है ना, मंदिर, क्योंकि सैटरडे है तो सैटरडे हमेशा झाजी नीचे मंदिर आते हैं।
मंदिर आज
और झाजी क्या करवाते हैं?
हनुमान चालीसा रहती है हर शनिवार यहाँ पे, तो हनुमान चालीसा में हम सब आते हैं।
हम्म।
और आज का थोड़ा स्पेशल है क्योंकि हमारे यहाँ जो है पहले सिर्फ माता जी ही थी मंदिर में, अब ये छोटे छोटे उसको और एक्सपेंड कर दिया गया।
हम्म। हम्म।
इसमें अब राधा कृष्ण जी भी आ जाएंगे, राम दरबार आ जाएगा, गणेश जी आ जाएंगे, सरस्वती जी आ जाएंगे, हनुमान जी आ जाएंगे और नवग्रह।
हम्म। तो कल बहुत अच्छे से फंक्शन है।
ये चार दिन का प्राण प्रतिष्ठा चार से पाँच दिन का चलेगा।
हम्म।
इसके लिए सारे यहाँ पे टेंट वेंट है जो पाँच दिन हाँ वो लगा रहेगा।
तो मैं दिखाती हूँ सबको। हम्म।
और नेक्स्ट वीक से ऐसा हो जाएगा कि हमें अब कहीं बाहर जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी।
हम्म।
शनिवार का भी हम यहीं पे तेल चढ़ा सकते हैं, नवग्रह भी हो जाएंगे, शनिदेव भी हो जाएंगे पीछे की तरफ यहाँ पर है।
ओके, सही है। तो मैं आप सभी को पहले दिखाती हूँ डेकोरेशन। ये देखिए यहाँ से है स्टार्ट, ये है हमारा सुंदर सा मंदिर।
है ना जाजी?
मंदिर ये रहा।
हाँ, मेन मंदिर सामने
ये है प्रोग्राम जहाँ पूजा होगी वो ये है।
और ये सारे इसमें कल प्राण प्रतिष्ठा होगी सारे भगवान जी की। और वो जो पीछे हैं उधर शनिदेव और नवग्रह भी आएंगे। और यहाँ है पूरा जो फंक्शन होने वाला है, तो मैं आप सभी को दिखाती हूँ। ये देखिए, मैं अभी अंदर ही बैठी हुई थी, झाजी का फ़ोन नहीं था मेरे पास इसलिए मैं रिकॉर्ड नहीं कर पाई। ये देखिए, हाँ हाँ, तो बहुत ही ज़्यादा सुंदर है ना।
आराम से वो नीचे है।
ये देखिए, यहाँ चलेगा कीर्तन, ये जो डेकोरेशन हो रखा है गज़ब का, और यहाँ पे हवन होगा। तैयारी तीन चार दिन पहले से ही हो रखी है। पूरी सोसाइटी में ऐसे रामध्वज लगा दिए गए हैं और बहुत ही अमेजिंग है ना झाजी?
हम्म,
हम्म,
अंदर का भी दिखा दो।
अंदर का मैंने तो शूज़ पहन लिए हैं, पर कोई नहीं।
यार जो शूज से है ऑलरेडी अंदर तो।
हाँ, यहाँ पे मैं दिखाती हूँ, ये देखो, यहाँ होने वाला है हवन। कितना सुंदर डेकोरेट किया हुआ है। और यहाँ चलेगा कीर्तन, तो गजब ही सजा दिया है। कलर कॉम्बिनेशन काफ़ी अच्छा है, येलो और रानी कलर का, तो बहुत ही अच्छा। चलते हैं वापस। झाजी को देखिए, ये जो इन्होंने गले में ऑरेंज कलर का टांग रखा है, ये इनके ग्रुप का ये सिंबल है, वीएचपी का, है ना?
वीएचपी में होता है।
ओके, तो ये जो क्लिप है ये है कल, कल के बाद डायरेक्टली आज मॉर्निंग की। सो गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? और वो वीडियो मैं एंड नहीं कर पाई थी, अ, हम डायरेक्टली मंदिर घूमने के बाद फिर एक सोसाइटी का राउंड लगाया और घर आ गए थे। तो इस, उस वीडियो को कर देते हैं यहीं पे एंड, और यहाँ से एक और नई वीडियो स्टार्ट करेंगे। तो आप प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करके जाएं हमारा चैनल और बहुत सारा इसे प्यार दें। मिलते हैं अगले वीडियो में, जो कि मैं अभी स्टार्ट करने वाली हूँ। Bye bye.